कि आज मानने अमुख मंत्री जी ने सके में सेच का दौरा किया था शाथ में मानने अमुख मंत्री जी और सफी यह हम लोग भी थे प्रधांट जिस बास्त भी थे वहांपर और जिलाप्रशासन के सभी वरीज़ाई पतादिकाली सभी लोग को ठीच आप मानें मुख्वंतरी जी और उनकी पूरी टीम ने लगभग हर बिड़ पर हम लोग गए हैं वहाँ पर और उनके बारे में उन वहां काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और छिकिसक भी बिल्कूल को वहां काम कर रहा है था। फिर भी एथियातत द्वाski वहां कर दो, यह संथांट में जहां सके में 나가 का ब्लाओं सोगतान काम करने के लिए होता है तो यह कहा गया है फिर से रेटरेट किया गया है कि यह मरीजों को पहुचाने में उनको किसी भी तरह का करना पड़ेगा या तो सरोकारी एंबीलën gehen से तो किसी भी गाड़ी से आते हैं उनंको विपर करेंगे पैसा इंडना ही नियाग सब आपके माध्यम से चार सो रुपे का रिंबर्स्मेंट करेंगे उनको मतलब आने जाने का और आपके माध्यम से हम लोग चाहेंगे कि वह प्रचार भी हो कि वह किसी भी गाड़ी को पकड़ कर अगर जितना जल्दी पीएसी तक पहुंचें या इसकीम सीच पहुंचें या सबस्था है दूसरा डिरेक्शन यह दिया गया है कि वैसे तो चिकिस्कों की वहां कमी नजर नहीं आ रहे थी और सारे चिकिस्क मनयोग से काम कर रहे हैं फिर भी उनको सप्लिमेंट करने के लिए क्राइसी चल रहा है तो कुछ चिकिस्कों कुछ चिकिस्कों को अंदर डीम के बीच प्रचार हो रहा है कि इसको इस बीमारी से किस तरह से सामना किया जाए ताकि उनको कहा जा रहा है कि बच्चे खाली पेट नहीं सुएं बच्चे को शाम में जरूच खिलाया जाए और बिमार होने के स्थिति में तुरंत उनको पहुंचाया जाए कि कहा जा रहा है फिर भी हम लोग ने आज डिरेक्शन दिया है प्रसाशन को कि जितने आशा कार्ज करता है जितनी आंगरवाड़ी के लोग है सब के माध्यम से सभी घरों तक अगर अभी तक वारेस नहीं पहुंचा है तो वारेस का गोल पहुंचना चाहिए और घर अजवाग को बताना चाह होगा तो यहतियातत तीन-चार इंस्ट्रक्शन और दिये गए हैं मगर में जो सभी से बात करने के बाद में जो निशकर्स कुछ नहीं निकलनी पा रहा था कि यह बीमारी का कारण गया हो सकता है कुछ लोग कहते हैं यह खाना खाली पेट रहने से हुआ है कुछ कह रहे है कि लीची खाने से हुआ है कुछ कह रहे हैं कि environment के कारण से हुआ है और जब करीब 50-70 पर हम लोग गये हैं तो सब के अलग-अलग background थे किसी ने कहा कि नहीं खाना खाया इसलिए हुआ है किसी ने कहा कि धूप में बहुत खेला है दिनोंबर धूप में खेला है इसलिए कि हम लोगों को जितने गर्ब बच्चे प्रभावित हुए हैं करीब 400 अधिक प्रभावित हुए हैं इस बार मज़फर पुजीले में खासकर उन सभी घरों पर एक टीम कल से जाएगी यह जानने के लिए कि उनका socio-economic और environmental background क्या थी मतलब socio-economic मतलब उनकी हालत क्या है गर इस बास्त में है या फिर environmental कारण तो नहीं है कि ऐसी गर्मी कही पहले नहीं पड़ी है वहाँ पर पिछले दो सालों से बारिस नहीं हुए यह कारण तो नहीं है या कुछ और कारण हो सकता है तो यहां निर्णा लिए आ गया है कि सभी घरों में कल से एक टीम जाएगी सभी प्रवाइद घरों में और वहां टीम कुछ बिंदूओं पर फूचताज करके और एक कारण पर पहुंचने की कोशिश करेगी यदि कोई सोश्यो इक कारण हो जिसको सरकार इंटर्वेन कर सकती है और इंटर्वेन करके आगे के ठीक कर सकती है तो हम लोग उसको करेंगे तो हम हैं हीट वेप का जो जो टेमपरिचर आया कर एक फटि थी एक फटि फोर्टि पोर रहा है औरंगावाद में भी तो यह तो यह टेम प्रेदिशर कोई अनकॉमन टेमपरेचर नहीं और इसका प्रेलिक्शन भी था कि तेमपरेचर रहे गा ही अभी अवगली दो तीन दिन को तीन बजे अचानक क्या हुआ इसा कि तीन से पांच की बीच में पैंतिस औरंगाबाद में और यहां बारा यहां बारा आ गए क्यों हुआ है तो इसमें अब तो एक तो अभी क्लिर निकलेट नहीं है लोग जो कुछ लोग बताते हैं अभी सही है कि नहीं है मैं भी कुछ नहीं करूंगा कि उस तीन वजे के आस्पास और दोतेन घंटे अजीब तरह का वहां पर हीट वा पहाड़ी बिसलए पहाड़ी का असपास वाज उसके आसपास के गम में हुआ है तो अब अगर है कि हीट वेबभ था यहां तभी से डिर एयो हो सकता है त। इसको इसकल जो तसीर आप देख रहे हैं और जो तसीर हम देख क्या है उसमें जमीन आसमान कांता है आप में का वहाँ वेवस्था बहुत अच्छी है लेकि महाँ पानी की प्रॉब्लम है लोगों को बाहर से पानी लेना पड़ रहा है वहाँ जितने भी पानी के लिए जो लगाए गया ह अरो बगएरा वह खराब हैं डॉक्तर जो हैं उनके पास हमने जो देखा वहाँ और सीजन भी नहीं लगा हुआ है ऑट सीजन लगा हुआ था लेकिन उसमें और से लिंडर में बिलकुल खाली था तो आप जो तस्वीर देखने हों मेरी हम जो तस्वीर देखने हैं उसमें अब आप ही थोड़े देर पहले आपने बताई कि हम लो सब्सक्राइब की हमने भी लगबग इतने लोगों से बात की हमारे बास वीडियो फूटिज भी है इसमें कहा रहे हैं कि महास्वास तो दिनाए बहतर नहीं है और जो आपने कहा कि लोगों को लाने में देरी हो रही क्युक्त्राइब लगछें को यूटे जए ने बहुत प्राव्लम हो यह उधियर कर रहे हैं थे हैं कि बीच में अगर एंदर लाए तो इस चीज को हम लोगों ने भी जो लोगों तक मेंसेच दिया है कि आप बेने मे कि niyक जाएं है सारा किया हुआ है जो सुगर चढ़ाना है सलाइन चढ़ाना है उसकी वहां भी है मगर अभी आप अगर देखेंगे बच्चों का आया है वह मुसवरी ब्लॉक का है जो ब्लिकुल बगल में है कांटी से है और मिनापूर से जहां अधिकांस बच्चे आएं यह तीनों का लोके ब्लैंस चाहिए तो उनको कॉल करना पड़ेगा वन जिरो डू में वन दिरो एट में कॉल करना पड़ेगा इसलिए हम लोगे द्रबस्ता कि आपको कॉल करने के जड़ूत नहीं है जो गाड़ी मिले उसी को लीजिए और पहुंचिए अगर से मिसीन जाना तो पहुंचिए जाएगा यानि 900 बेट का अगले एक साल में किया जाएगा और उसके बाद करम सब तक पहुचेंगे तीसरा निर्णे हुआ है भविश्च के लिए है कि उसके 100 बेट का पेडियाट्रिक आइस्यू वहाँ बनेगा अभी करी 50 बेट का इसी हुआ है तो हम लोग इसको 100 बेट प अगर यह निर्णे जो हम लोगों कहा कि कौज निर्धारन की बात है इसमें बहुत सारे टीम लगी है और अभी तक बहुत असपस्ट कारण नजर नहीं आ रहा है और जो आज यो कूश्टाच पिये किया गया है सभी भावविकों से तो कहीं भी ए नजर कोई क्लियर कट कार कूछ लोग जिसे दिन पर श्रटन में तो दुन में भी खाना खाया है सुब्सी और कुछ है कि स्वझ मॉर्णिंग नजर नहीं आ रहा है कि बात है तो इसका कोई uniform कारण ने जर नहीं आ रहा है तो कूल मिला कर यही था और वहां पर हम लोग और हमलों फूरी स्माश्भी और चिकिस्टों ने बहुत मनियोग समा काम किया है और मगर है कि अब इतने डेथ हुए है कि इसमें दुर्वागपृन तो है इसका आज शाम तक आठ प्रतम चरण में आठ डॉक्टर सुन्जोग आज शाम तक वहां पर रिपोट करा रहा है अभी पूरी की पूरी वहां पर पेडियाट्रिक टीम है वहां पर करीब जहां तक हमारी जनकारी है तो 31 और अल टॉबलेट्टर्स वहां पर वोगिए अध्रीम